अधाकारा अंकिता लोखंडे और विकी जेन के बीच बिग बॉस 17 में काफी मतभेद नजर आ रहे हैं जिसके वज़ा से अंकिता लोखंडे शो में ही अपने पती विकी जेन को कीक भी मार चुकी हैं साथी एक्टरेस ने शो में विकी जेन के साथ शादी करने को अपनी गलती बताया था ऐसे में दोनों की केमेस्ट्री पर एक्टरेस कामया पंजाबी ने भी चुपी तोड़ी है अधाकारा कामया पंजाबी ने हाली में एक ट्वीट कर अंकिता लोखंडे की एक बड़ी गलती के बारे में बात की सामने आई कामया पंजाबी के इस ट्वीट में अधाकारा ने लिखा मैं अंकिता को पसंद करती हूँ लेकिन मुझे लगता है कि उसे नहीं आना चाहिए था इस शो पर अपने पती के साथ तो बिल्कुल भी नहीं उमिद करती हूँ कि वो गेम को समझे इससे पहले कि ये उनके और विकी के लिए काफी देर हो जाए इतना ही नहीं कामया पंजाबी ने अपने अगले ट्विट में विकी जेन के गेम को दिल्चस्प भी बताया है हलाकि एक्ट्रेस ने इसके साथ ही बिग बॉस के मेकर्स की भी क्लास लगा दी एक्ट्रेस ने लिखा बिग बॉस हमेशा वीकी जेन के इतने खिलाफ कियों हैं कि उनकी गेम बार बार ओपन कर दी जाती है या ये कहें कि बिगार दी जाती है कामया पंजाबी की ये ट्वीट सोसल मीडिया पर वाइरल हो रही है आदाकारा अंकिता लोखंडे ने हाली में शो में अपने पती वीकी जेन के साथ बात करती हो बताया कि वो मूट स्विंग का सिकार हो रही है इसके साथ ही अंकिता लोखंडे ने ये भी खुलासा किया कि उन्होंने शो में प्रेगनेंसी टेस्ट करवाए हैं अगर ऐसा होता है तो आदाकारा अंकिता लोखंडे बीक बोस के घार में प्रिगनेंट होने वाली पहली अभिनेतरी होगी। आपका इस इस्टोरी का कहना है कॉमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलिवुड और एंटरेटेन्मेंट की खबरों के लिए देखते रहें ये ए बीवेंटेन्मेंट